आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel online exams taiyari पर। दोस्तों, अगर आप हमारे YouTube channel पर नहीं है तो आप हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। साथ में जो बेल आइकन बनता है उसे प्रेस करने के बाद जो ऑल का ऑप्शन बनता है उसे सेलेक्ट ज़रूर कीजिएगा, जिससे कि जो भी मैं नया वीडियो लेके आऊँ उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको प्राप्त हो सके और आप ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट प्राप्त कर सकें। तो दोस्तों, Delhi Police Constable की एग्ज़ाम आज ख़त्म होने जा रही है। एग्ज़ाम ख़त्म होने के बाद आज का यह वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। जिस दोस्त की एग्ज़ाम हो चुकी है वह कमेंट बॉक्स में अपना स्कोर ज़रूर बताइए, कितने अटेम्प्ट किए हैं और कितने सही हैं। तो दोस्तों, एग्ज़ाम की कट ऑफ का सटीक एनालिसिस आपके लिए लेकर आया हूं। तो दोस्तों, हम बात करते हैं कंपटीशन की, यानी कि कंपटीशन कितना है, इसकी वैकेंसी कितनी है, और दोस्तों पेपर का एनालिसिस करने के बाद में आपको कट ऑफ बताई जाएगी। तो दोस्तों, सबसे पहले देखते हैं यानी कि कंपटीशन कितना है, फॉर्म कितने अप्लाई किए गए हैं। तो दोस्तों, कुल फॉर्म अप्लाई किए गए हैं उनतीस लाख फॉर्म अप्लाई किए गए हैं, जिनमें से दोस्तों सत्तर परसेंट यानी कि सत्तर परसेंट छात्र ही एग्जाम दिए हैं, यानी कि लगभग बीस लाख छात्रों ने ही परीक्षा दी है। और दोस्तों टोटल वैकेंसी, इसकी टोटल वैकेंसी कितनी है, इसकी टोटल वैकेंसी पाँच हज़ार आठ सौ छियालीस इसकी टोटल वैकेंसी है। दोस्तों फिजिकल की पहले कट ऑफ आएगी और कुल पोस्ट का कुल पोस्ट का बारह गुना कैंडिडेट यानी कि छात्रों को पास किया जाएगा, यानी कि पाँच हज़ार आठ सौ छियालीस पोस्ट का बारह गुना कितना हो जाएगा, सत्तर हज़ार एक सौ बावन हो जाएगा। इनमें से एक आप होंगे या नहीं ये आपको देखना है। दोस्तों अब की बार टोटल वैकेंसी सत्तर हज़ार ही मान लीजिएगा, क्योंकि फिजिकल के लिए बहुत ही कम टाइम दिया जाएगा, तो इनमें से बहुत ही कम छात्र जो कि फिजिकल में पास हो पाएंगे। तो दोस्तों फिजिकल की बात कट ऑफ नहीं बढ़ेगी, और बढ़ेगी भी तो जोर मारकर एक या आधा नंबर बढ़ सकती है, यानी कि जो कैंडिडेट फिजिकल पास कर देगा लगभग उसकी नौकरी लग जाएगी। और दोस्तों अब बात करते हैं कंपटीशन की, यानी कि एक पोस्ट पर कितना कंपटीशन है। तो दोस्तों अट्ठाईस छात्रों में से एक छात्र फिजिकल के लिए जाने वाला है, यानी कि अट्ठाईस छात्रों में से एक छात्र फिजिकल के लिए जाने वाला है। और दोस्तों अब देखते हैं वो चीज़ें जो एग्जाम की कट ऑफ को प्रभावित करेगी। तो दोस्तों सबसे पहले तो प्रभावित करेगी नेगेटिव मार्किंग। तो दोस्तों इस बार Delhipolice की एग्जाम में नेगेटिव मार्किंग भी है, इसके कारण Delhipolice की पिछली और अब की बार की मेरिट में रात दिन का अंतर होने वाला है। दोस्तों जहां पर पिछली बार छात्र सौ में से सौ परसेंट करके आए थे, वह छात्र अब की बार 70 से 80 परसेंट तक ही प्रश्न करके आए हैं। तो दोस्तों कम से कम 30 परसेंट का अंतर हो गया है, यानी कि अगर दोस्तों अगर 30 परसेंट के भी कोई कैंडिडेट तुक्का देता है तो उनमें से कम से कम 5 परसेंट तो अवश्य ही उसके राइट होते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो यहीं पे देख लीजिएगा, यानी कि 5 नंबर मेरिट तो यहीं पे कम हो गई। और दोस्तों दूसरा कारण देखते हैं टाइम मैनेजमेंट और पेपर हार्ड का, यानी कि क्वेश्चन भी हार्ड थे। तो दोस्तों दूसरा कारण है टाइम मैनेजमेंट और पेपर हार्ड होने का। दोस्तों कुछ पर्सन मैथ की इतने लेंथी थी, उनको हल करने में टाइम बहुत ही ज़्यादा लग रहा था। और कुछ पर्सन रीजनिंग के ऐसे थे, श्रृंखला के देख लो, आकृति के देख लो, जिनमें टाइम ज़्यादा लग रहा था, जिनमें टाइम बहुत ही ज़्यादा लग रहा था। और दोस्तों क्वेश्चन भी बहुत ही हार्ड थे और क्वेश्चन भी बहुत हार्ड थे दोस्तों। तो दोस्तों ये बात हो गई पेपर एनालिसिस की। अब दोस्तों सबके आधार पर मैं आपको नॉर्मलाइजेशन कट ऑफ में आपको बताता हूँ, यानी कि नॉर्मलाइजेशन के बाद में आपके इतने नंबर बनते हैं तो आप फिजिकल में जाएंगे, वरना नहीं जाएंगे। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं मेल कैंडिडेट की, यानी कि मेल कैंडिडेट के जिन भी कैंडिडेट के 70 या 70 से प्लस अंक प्राप्त हैं वह फिजिकल की तैयारी शुरू कर दे। और दोस्तों जिनके नंबर 60 या 65 नंबर भी बन रहे हैं उनका चांस इसलिए है क्योंकि नॉर्मलाइजेशन मार्क्स में किस किन के 5 नंबर बढ़ेंगे, किसी कैंडिडेट के 10 नंबर भी बढ़ सकते हैं, तो वो भी फिजिकल की तैयारी कर ले। बात करें फीमेल कैंडिडेट की, तो दोस्तों जिस कैंडिडेट के 60 या 60 से प्लस अंक प्राप्त हैं वह फिजिकल के लिए तैयारी शुरू कर दे, क्योंकि दोस्तों फिजिकल के लिए बहुत ही कम टाइम मिलने वाला है। और दोस्तों Delhi Police का फिजिकल कोई इतना आसान नहीं है, क्योंकि इसके अंदर रेस भी होती है, लंबी कूद भी होती है और ऊंची कूद भी होती है, जो कि इतनी आसान बात नहीं होती है। तो देखिए दोस्तों वीडियो देखकर ऐसा लगा होगा कि कट ऑफ तो बहुत ही कम है, पिछली बार तो स्वतंत्र थी तो इस बार कट ऑफ बढ़ने वाली है, लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं होगा। पिछली भर्ती का यहाँ पर कोई लेना देना नहीं है। इस बार पेपर हार्ड था और नेगेटिव मार्किंग थी और टाइम मैनेजमेंट तो नहीं था, यानी कि सभी छात्रों के साथ में ऐसा हो रहा था, यानी कि पूरे पर्सन अटेम्प्ट कर ही नहीं पाए क्योंकि उनको टाइम बहुत ही कम मिल रहा था, क्योंकि रीजनिंग के पर्सन बहुत लेंथी थे और मैथ के भी पर्सन बहुत लेंथी थे, जिनको करने में, जिनको हल करने में बहुत ही टाइम लग रहा था। तो दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा अपने यार दोस्तों और मित्रों के पास शेयर जरूर कीजिएगा, जिससे कि हमारे इस वीडियो का बेनिफिट आप अपने दोस्तों को भी दे सकते हैं। और दोस्तों ऐसी नई अपडेट प्राप्त करने के लिए आप हमसे जुड़े रहिएगा और जुड़ने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ में जो बेल आइकन बनता है उसे प्रेस करने के बाद जो ऑल का ऑप्शन बनता है उसे सेलेक्ट जरूर करें, जिससे कि जो भी मैं नया वीडियो लेके आऊँ उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको प्राप्त हो सके और आप ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट प्राप्त कर सकें। थैंक यू दोस्तों, जय हिंद, जय भारत, थैंक्स फॉर वॉचिंग।